एक गाना सुना होगा आपने कि जिसका मुझे था इंतिजार वो घड़ी आ गई, वाकरी में एक और घड़ी आ गई, क्योंकि ऐसा एलाउंसमेंट कुछ लोगों को पसीना से नहीं, कुछ लोगों का धर्दी ही फट जाएगी, फिर बात ऐसा कि यहाँ पर केजेफ चैप्टर थ्री का एलाउंसमेंट हो गया, इसके बाद चैप्टर थ्री को लेकर सारे लोगों को एकसाइटमेंट था, कि यह कब आएगा किसी को नहीं मालूम था, मगर ऐसे ही अपडेट आया, सारे लोग इंतर जोमी उठें, मगर इसमें कुछ-कुछ हींटे दे दिये हैं, जो कि ज आएड सलार हो जाएगा, क्योई कि जीस तरफ पठान में एक इन वर्स बना था, इसमें भी सेम एक सलार हो सकता है कि बन जाएगा, क्योखavan की भया को तो कोई बचाने तो आएगा, वहां पर तो समुन्दर में तो कोईना और अईगा, क्योंकि इन भोने भी जिक्र किया है क 1998 से लेके 1981 तक इसके बीच में 16 देसों में जाकर घूम कर आये हैं और वहाँ पर ऐसे उसे क्राइम करकर आये हैं हनीमून मनाया था हनीमून क्यों साधी के ठीक एक साल बाद सालगीरा मनाया जाता है वच्छा से पार्टी उठी मनाने के लिए भाई साब तो दूसरा देसों मे जाना पड़ेगा उसी तरह से रोक्यी भाया का सालगीरा ही था क्योंकि बोल सकते हैं कि सालगीरा ही था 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 उत्रत दिमाघ लगाने की जरूरत नहीं है और लुषह कुछ कुछ हैं जो देखने बाली बात हो सकती है मगर इसके बीच में कुछ-कुछ ऐसे अपडेट निकल करा रही है कि कुछ दीनों में ही पुसपा 2 के लेकर जल्द ही आने वाला है और सेम इसी तरह ये भी केजिएफ चैप्टर 3 लगभग अभी तो साल भर का समय लग सकता है वरन तो इस साल के बाद जन्वरी या फर्वरी में अगले साल देखने को मिल जाएगा अगर अभी कर्फर्म नहीं हो सकता जब तक टीजर ना आ जाए एजिएफ चैप्टर 3 का जैसे ही टीजर आएगा हम आपको अपडेट देगे और अपडेट सुनने के लिए हमारे चैनल को स सुस्क्राइब तो करना परेगा